Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि आज का जो टॉपिक क्या होने वाला है, आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपसे आशा करूंगा आप इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस, आज की वीडियो के अंदर हम आपको पोस्टपार्टम केयर के बारे में बताने वाले हैं कि आपकी जो मदर जो डॉग है, यानी जो फीमेल जो डॉग है, अगर उसने बर्थ दे दिया है तो उसके बाद आप पपीज़ की कैसे केयर करें और आप अपनी मदर की या जो जिसने जो बर्थ दिया है उसकी कैसी केयर करें। तो गाइस चलिए हम वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको किसी ज़रूर एक प्रैक्टिशनर के पास ज़रूर जाना है, जो वेटनरी जो कंसल्टेंट होते हैं उनके पास ज़रूर जाना है, उनकी प्रेजेंस में ही आपको ये पार्चुरेशन की प्रोसेस करवानी है। तो गाइस जैसे ही अगर आपकी जो फीमेल डॉग ने जन्म दिया, उसके बाद आपको अपने जो पपीज़ जो होते हैं, जो नए पपीज़ हैं, उनको एक वेल क्लीन जगह पे रखना है और आपको ऐसे ही रख देना है, यानी उसके ऊपर कुछ भी केमिकल वगैरह अप्लाई नहीं करना। उसको बिल्कुल ही सॉफ्ट तरीके से आपको एक अच्छे एक whelping बॉक्स के अंदर जो क्लीन होना चाहिए और जो जिसका जो सरफेस है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होना चाहिए, या जिसे हम बेडिंग सरफेस भी बोल सकते हैं वो होना चाहिए। आपको उसको क्लीन जगह में रखना है। और गाइस आपको क्या करना है, जहाँ पे भी जब उसका पार्चुरेशन हुआ है तब कुछ सिक्रेशन वहाँ पे सिक्रेट होती है, तब जो भी जो आपको रिमूव करना है सॉइल्ड जो मटेरियल होता है वहाँ पे, यानी जितना भी जो मटेरियल वहाँ पे बिखरा हुआ है, कुछ ऐसी जो चीज़ें हैं जो बाहर आती है जो आपके पपीज़ के लिए भी हार्मफुल हो सकती है, तो आपको उस सरफेस को क्लीन करना है जहाँ पे आपके जो डॉग ने बर्थ दिया है, यानी अपने बच्चों का जन्म दिया है। तो गाइस आपको सबसे पहले तो इन पॉइंट्स के बारे में ध्यान में रखना पड़ेगा। आपको गाइस सेकेंडली पॉइंट क्या ध्यान रखना है, आपको ना तो अपने पपीज़ को बॉथिंग देनी है, यानी नहलाना बिल्कुल ही नहीं है जन्म के बाद, और ना ही आपको अपनी जो मदर जो डॉग है उसको नहलाना है। बिकॉज गाइस इसमें क्या होता है, क्योंकि उस टाइम जब पार्चुरेशन की प्रोसेस हो रही होती है तो बॉडी का टेम्परेचर वैसे ही वेरी करता है। अगर आप एक्सटर्नली कुछ टेम्परेचर अप्लाई करोगे तो इलनेस के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं और आपका जो डॉग है काफ़ी ज़्यादा इलनेस के थ्रू भी बढ़ता रहता है। अब गाइस क्या होता है कि हमारे माइंड में कई बार क्वेश्चन आता है कि हमारे जो पपीज़ तो चलो पैदा हो गए हैं, तब हम इनको क्लीन कैसे करें। आपको गाइस क्या करना है, एक सॉफ्ट टॉवल लेना है, आप उसको थोड़ा गर्म कर सकते हो अच्छे से। आपको हर एक पपीज़ को क्लीन करना है अच्छे से। और जो गाइस जो वेजाइनल जो ट्रैक्ट है, यानी जो पीछे वाला जो रीजन होता है जो आपकी फीमेल mother dog का, आपको उसको अच्छे से क्लीन करना है ताकि वहाँ पे कोई भी जर्म्स ना रहे, कोई भी बैक्टीरिया वहाँ पे ना बैठे, कोई भी पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म वहाँ पे उसको आके इन्फेक्ट ना करे। आपको गाइस अपने जो मदर जो डॉग है उसको एक हफ्ते तक मॉनिटर करना है। आप उस मॉनिटरिंग में सबसे पहले चेक करोगे कि मेरी जो फीमेल जो डॉग है वो कहीं इलनेस के साइन तो नहीं शो कर रही है, या कोई पार्चुरेशन के दौरान कोई इंजरी तो नहीं है उसे, या अगर कुछ ऐसा कोई ट्रॉमेटिक कंडीशन तो नहीं आ गई है।
कई बार क्या होता है गाइस, इस सिचुएशन में आपका जो mother dog है वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव हो जाती है, तो कई बार वो इधर उधर भागना स्टार्ट कर देती है और कुछ इंजरी का शिकार हो जाती है। आपको ये चीज़ें चेक करनी है। अगर ऐसा है और अदर कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशंस हैं तब आप इमीडिएटली अपने वेट से ज़रूर कंसल्ट करें और अच्छे से अच्छा उसका ट्रीटमेंट लें। बिकॉज गाइस अगर आपने अभी ट्रीटमेंट नहीं करवाया तो ये जो नेक्स्ट जो पार्चुरेशन होगा या जो नेक्स्ट जो साइकिल होगी उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट कर सकता है। अब गाइस इसके अंदर क्या होता है, एक पीओपी इंजेक्शन होता है, यानी पोस्टीरियर पिट्यूटरी इंजेक्शंस कुछ होते हैं, यानी एक एक्सट्रैक्ट इंजेक्शन होता है। अब गाइस क्या होता है, जब पार्चुरेशन के टाइम कुछ फ्लूइड जो होता है या कुछ ऐसे कुछ टिश्यू होते हैं जो बाहर नहीं निकल पाते, तो उसको निकालने के लिए ये इंजेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है। जो आपका जो वेटनेरियन होता है उसी की सजेस्ट से ही आप इसका यूज़ करेंगे, बिकॉज गाइस उन्हीं को पता होता है कि इस सिचुएशन के अंदर ये इंजेक्शन काम करेगा। आप उनकी हेल्प से ही ये इंजेक्शन लगवाएंगे ताकि जो भी रेजिडुअल टिश्यू है या कोई भी डेड टिश्यू है जो बचा हुआ है वॉम्ब के अंदर, वॉम्ब यानी यूट्रस के अंदर, अगर वो रिमेन है तो वो बाहर निकल आए ईजीली, आपको ज़्यादा उसके लिए एफर्ट भी ना लगाने पड़े। अब गाइस इसके अंदर क्या होता है, जब पार्चुरेशन होता है तो नॉर्मल डिस्चार्ज आता है बाहर, लेकिन अगर वो नॉर्मल डिस्चार्ज नहीं आ रहा तो इस इंजेक्शन की हेल्प से वो डिस्चार्ज बाहर आ सकता है। बेसिकली गाइस देखा जाता है जो नॉर्मली जो इस कलर होता है जो इस डिस्चार्ज का, वो कलरलेस ही होता है, लेकिन अगर आपको वो ब्राउन सीन हो रहा है तब आप समझ जाना कि आपका जो डॉग है उसके अंदर कुछ ना कुछ इन्फेक्शन हुआ है, वॉम्ब के अंदर इन्फेक्शन हुआ है या यूरिनरी ट्रैक्ट के अंदर हुआ है, कुछ ना कुछ ऐसा इन्फेक्शन है जिसकी वजह से उसका कलर चेंज हो गया और आपको इमीडिएटली अपने वेट से ज़रूर कंसल्ट करना है और उसका ट्रीटमेंट करवाना है। आपको गाइस जैसे ही आपका जब जो मदर जो डॉग है उसने जन्म दिया है उसके चारों तरफ यानी एक सराउंडिंग में पानी की भरपूर मात्रा होनी चाहिए और पानी एक वेल क्लीन होना चाहिए, वेल क्लीन पॉट के अंदर होना चाहिए। बिल्कुल भी आपको सफाई का बहुत ही अच्छे से ध्यान देना है। और गाइस जैसे ही आपका जब mother dog बर्थ देती है, जब जो डिस्चार्ज बाहर आता है आपको चेक कर लेना है कि वो कम्प्लीटली डिस्चार्ज बाहर आ रहा है या नहीं आ रहा, जिसे हम प्लेसेंटा भी बोल देते हैं, वो प्लेसेंटा बाहर आ रही है या वो नहीं आ रही है। आपको ये चीज़ें ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब गाइज़ क्या करना है, नहलाने की बात अगर हम करते हैं तो गाइज़ नहलाना आपको कब है, एक हफ्ते के बाद, यानी जैसे ही आज अगर आपके जो डॉग ने, आपकी mother dog ने अगर जन्म दिया है तो उसको एक हफ्ते बाद आप अच्छे एक वेल एक बाथिंग दोगे, यानी बहुत अच्छे पानी से उसे क्लीन करोगे या एक ऐसा कोई मेडिकेटेड शैम्पू यूज़ करोगे जो उसकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा और कोई भी इन्फेक्शन वहाँ से नहीं होने देगा। अब गाइज़ क्या होता है, जैसे ही पपीज़ का जब जन्म होता है ना तो आस पड़ोस के जितने भी जो लोग होते हैं उनके अंदर वैसे ही एक्साइटमेंट आ जाती है कि मैं वहाँ जाके देखूँ। तो गाइस आपको ये चीज़ें अवॉइड करनी है, आपको अवॉइड करना है कि कम से कम लोग वहाँ पे उस कंडीशन में आए, उस सिचुएशन में डॉग के पास जाए, बिकॉज गाइस उस सिचुएशन में आपकी जो mother dog है बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव होती है, तो गाइस वो काफ़ी ज़्यादा बाइट के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, तो खतरनाक खतरा बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए आपको ये चीज़ें अवॉइड करनी है। अब गाइस क्या होता है कि दो टाइम की पार्चुरेशन होती है, यानी एक समर सीजन होता है यानी एक विंटर सीजन होता है। अगर विंटर सीजन में है तब आपको वहाँ पे जहाँ पे उसका जन्म हुआ है आपको एक वेल मेंटेन्ड एनवायरनमेंट रखना है, यानी वहाँ पे हीट होनी चाहिए, यानी गर्म होना चाहिए वो एनवायरनमेंट।
और गाइज़ अगर आपका जो डॉग है समर के अंदर पार्चुरेट कर रहा है तब आपको वहाँ पे थोड़ा सा हवादार एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना है ताकि ताकि आपके डॉग को एक अच्छी फीलिंग आती रहे और एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग आती रहे। अब गाइज़ हम बात करते हैं मील की। मील यानी गाइज़ हम डाइट की बात करते हैं। आपको उसके बाद क्या करना है गाइज़, जैसे ही आपका जो डॉग है पार्चुरेट कर रहा है उसके बाद आपको बॉइल्ड वाटर अपने डॉग को ज़रूर पिलाना है। आप वो बॉइल्ड वाटर पिलाना। उसके बाद गाइज़ क्या होता है कि आपका जो डॉग है धीरे धीरे मील के ऊपर आएगा। तो आपको सबसे पहले स्मॉलर मील्स का यूज़ करना है जिसके अंदर हाई न्यूट्रिशियस जो फूड होता है, जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स की कंटेंट बहुत ही ज़्यादा होती है। लाइक आप पनीर का यूज़ कर सकते हो, एग्स दे सकते हो, लिवर टॉनिक्स भी आप यूज़ कर सकते हो, या अदर जो हाईली जो न्यूट्रिशियस जो फूड होता है जिसे आप पेडिग्री भी बोलते हो, जिसके अंदर पेडिग्री डॉग फूड जो नॉर्मल आता है जिसमें न्यूट्रिशनल कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है, आप दे सकते हो। उसके बाद आप एक लार्ज मील की तरफ जा सकते हो। लार्ज मील यानी आप उसे एक्सेसिव अमाउंट में चिकन वगैरह भी दे सकते हो ताकि जितनी भी जो कमी हुई है बॉडी के अंदर उसकी रिकवरी हो जाए। तो गाइज़ मैं आशा करता हूँ आज की जो वीडियो है आपको अच्छी लगी होगी। और गाइज़ मैंने जितना पॉइंट कवर करने की कोशिश की है मैंने किया होगा। अगर फिर भी आपका कुछ डाउट आ रहा है तब आप मुझसे ज़रूर मैसेजेस करें, हमारे कमेंट सेक्शन में आके आप हमसे क्वेश्चन पुट आउट करें। अगर आपको वहाँ रिप्लाई नहीं मिल रहा है तब आप इंस्टाग्राम आईडी पे हमें ज़रूर मैसेजेस करें, आपको रिप्लाई उस चीज़ का ज़रूर दिया जाएगा। So guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe and comment. Thank you so much.